तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगी E M G यानी कि Electromyography के बारे में। तो इसके अंदर जो मायो वर्ड है उसका मतलब होता है मसल्स। तो E M G हम यूज़ में लेते हैं ताकि जो हमारी मसल्स होती है उसकी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को हम रिकॉर्ड कर सकें। इसके अलावा जो N C V भी होता है, N C V का फ़ायदा ये होता है उससे हम जो नर्व्स होती है, हमारी जो पेरिफेरल नर्व्स होती है, मोटर और सेंसरी जो नर्व्स होती है, उसकी हम इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को रिकॉर्ड करते हैं। तो वो मैं आप लोगों को अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताऊंगी N C V के बारे में। तो अभी हम E M G के बारे में देखते हैं। तो E M G के अंदर क्या होता है, जो मसल्स होती है उसकी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को हम रिकॉर्ड करते हैं और इसके लिए एक स्पेशल रिकॉर्ड करने के लिए इलेक्ट्रोड्स आती है, तो उसकी मदद से हम मसल्स की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को रिकॉर्ड करते हैं और फिर उसे डिस्प्ले करते हैं कंप्यूटर स्क्रीन्स के ऊपर। तो उस इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को हम कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले करवाते हैं, जिससे हमें पता चल जाता है कि अगर जो भी पेशेंट आया है वो नॉर्मल है या फिर उसको कोई भी टाइप की मायोपैथिक या फिर न्यूरोपैथिक डिजीज़ है। Now I will tell you the uses of E M G. तो इसके अंदर जो फर्स्ट है वो है helps to localize the lesion, यानी कि E M G हमें ये बताने में मदद करता है कि जो डिजीज़ है वो न्यूरोपैथिक डिजीज़ है यानी कि नर्व से रिलेटेड है, या फिर मायोपैथिक है यानी कि मसल्स के अंदर कोई वीकनेस आई या फिर मसल्स के अंदर कोई प्रॉब्लम हुई उसकी वजह से है, या फिर न्यूरोमस्कुलर जंक्शन के अंदर कोई प्रॉब्लम हुआ था उसकी वजह से वो डिजीज़ हुई है। जैसे कि फॉर एग्जांपल किसी के कोई पेशेंट आया और उसको रिस्ट ड्रॉप हो रखा है, तो अब E M G की मदद से हमें ये पता चलेगा कि कोई वो न्यूरोपैथिक की वजह से हुआ, यानी कि जो हमारी रेडियल नर्व होती है उसके अंदर कोई इंजरी हो गई थी और उसकी वजह से फिर रिस्ट ड्रॉप हो गया, तो E M G से हमें ये पता चल सकता है। या फिर मायोपैथिक यानी कि जो हमारे एक्सटेंसर मसल्स होते हैं उसी के अंदर कुछ वीकनेस आ गई थी उसकी वजह से पेशेंट के रिस्ट ड्रॉप हो गया, या फिर न्यूरोमस्कुलर जंक्शन के अंदर कोई प्रॉब्लम हो गई। ये नॉर्मली इतना ज़्यादा कॉमनली देखने को नहीं मिलता, ये काफ़ी रेयर डिजीजेस के अंदर होता है, जैसे कि मायस्थेनिया ग्रेविस है, तो मायस्थेनिया ग्रेविस के अंदर भी मसल वीकनेस हो जाती है तो उसकी वजह से भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो E M G बेसिकली क्या करता है, डिफ्रेंशिएट करने में मदद करता है कि जो प्रॉब्लम है वो नर्व्स की वजह से है, मसल्स की वजह से है, या फिर न्यूरोमस्कुलर जंक्शन के अंदर कोई प्रॉब्लम हुई है। अब जो नेक्स्ट है वो है helps in diagnosis and prognosis. अब जैसे अब अब आप लोगों को एक बार अगर पता चल गया कि नर्व्स की वजह से प्रॉब्लम आई है या फिर मसल्स की वजह से प्रॉब्लम आई है, तो आप लोग अच्छे से डायग्नोसिस भी कर सकते हो। तो फिर E M G जो है वो डायग्नोसिस करने के अंदर भी मदद करती है कि जैसे अगर नर्व के अंदर इंजरी हुई है तो आपने डायग्नोस कर लिया कि इसको रेडियल नर्व इंजरी हो गई है, तो ये डायग्नोसिस करने के लिए भी मदद करता है, प्रोग्नोसिस में भी मदद करता है। प्रोग्नोसिस यानी कि उसकी रिकवरी को भी बताने में मदद करता है। अगर हम बार बार E M G लेते रहेंगे उस पार्ट का तो उससे हमें पता चलता रहेगा कि अब पे, पेशेंट का रिकवरी हो गई है, तो फिर इससे रिकवरी का भी पता चलता रहता है E M G से। अब नेक्स्ट है helps in making Correct treatment protocol. अगर आप लोगों को पता चल गया, अगर आपने करेक्ट डायग्नोसिस कर लिया है किसी कंडीशन का, जैसे इसके अंदर अगर हमने डायग्नोसिस कर दिया कि उसे रेडियल नर्व इंजरी हो रखी है, तो उसका हम अच्छे से ट्रीटमेंट उस हिसाब से कर सकते हैं। अगर हमें पता चल गया कि इसके तो सिर्फ मसल वीकनेस है, उसकी वजह से रिस्ट ड्रॉप हुआ है, तो उस हिसाब से हम उसका अलग से हम ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल कर सकते हैं कि उसकी स्ट्रेंथनिंग कराएंगे मसल्स की। तो इससे हम जो करेक्ट ट्रीटमेंट है वो भी हम कर सकते हैं emg के थ्रू। तो उससे पहले कि मैं आगे बढ़ूँ, उससे पहले आप लोगों को थोड़ी मसल फिजियोलॉजी पता होनी ज़रूरी है ताकि आप लोगों को emg और अच्छे से समझ में आए। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगी इसकी फिजियोलॉजी पे, लेकिन उतना आपको समझाऊंगी ताकि आपको अच्छे से और समझ में आए emg. तो इसके अंदर ये जो है ये क्रॉस सेक्शन है हमारे स्पाइनल कॉर्ड का। तो इसके अंदर ये जो है ये हमारे एंटीरियर हॉर्न सेल्स है और ये पोस्टीरियर हॉर्न सेल्स है। तो जो एंटीरियर हॉर्न सेल्स होता है उससे हमारी मोटर नर्व्स निकलती है जो आगे जाके हमारे मसल्स को सप्लाई करती है और फिर मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है। और जो पोस्टीरियर हॉर्न सेल्स होते हैं वो बेसिकली सेंसेशंस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, वो सेंसरी नर्व्स को वहाँ से निकलती है। तो इसके अंदर अब जो एंटीरियर हॉर्न सेल्स है तो वहाँ से हमारी जो मोटर नर्व्स है वो यहाँ से निकलती है। तो ये हमारी मोटर नर्व है और ये आगे जाके क्या करेगी, हमारी जो मसल है उस ये पूरी हमारी मसल है तो उसके जितने भी मसल फाइबर्स होते हैं तो उनको सप्लाई करती है। आप लोगों को पता होगा एक मसल के अंदर बहुत सारे मसल फाइबर्स होते हैं, तो उन सब सारे मसल फाइबर्स को एक जो मोटर नर्व होती है वो सप्लाई करती है। और जैसे ही जो नर्व है उसको सिग्नल मिलता है तो उधर क्या होता है, डीपोलराइजेशन। डीपोलराइजेशन कैसे होता है, जैसे ये नर्व है तो उसके अंदर क्या होगा, जो सोडियम है उसका इन्फ्लक्स होगा, जो सोडियम है आयंस वो अंदर इन्फ्लक्स होंगे और जो पोटेशियम आयंस है उनका इफ्लक्स होगा, वो बाहर की तरफ जाएंगे। तो इससे क्या होगा, नर्व का डीपोलराइजेशन होगा। तो जैसे ही मोटर नर्व को सिग्नल मिलता है तो वहाँ पे क्या होता है, सोडियम का इन्फ्लक्स होता है और जो पोटेशियम होता है वो बाहर जाता है और नर्व का डीपोलराइजेशन होता है, और जिससे जो सिग्नल है वो जाता है मसल के पास। तो इधर ये जो आप लोगों को नॉब्स दिख रहे हैं तो इधर क्या होता है, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। तो यहाँ पे मसल और जो नर्व है उन दोनों के बीच में क्या होता है, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। तो ये जो नर्व है वो अपना सिग्नल किसको देगी, फिर मसल को देगी। और आप लोगों को पता होगा कि जैसे ही मसल के पास सिग्नल आता है तो वो क्या करता है कि वहाँ पे वो भी डीपोलराइज होती है मसल भी, और वहाँ पे कैल्शियम आयन रिलीज होता है। और जो कैल्शियम आयन है वो रिलीज होने के बाद में एक्टिन मायोसिन की मदद से मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है। तो जैसे ही जो मसल मेम्ब्रेन है वो डीपोलराइज होती है तो उस टाइम पे कुछ इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होती है और वही इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी हमें चाहिए। तो अपन क्या करते हैं, मसल के ऊपर हम रिकॉर्डिंग इलेक्ट्रोड रख देते हैं और जैसे ही मसल मेम्ब्रेन जो है वो डीपोलराइज होगी तो उस टाइम पे क्या होगा, इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होगी उसमें कुछ, और वो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी हम क्या कर लेंगे, इलेक्ट्रोड जो रिकॉर्डिंग इलेक्ट्रोड जो हमने रखी है वो उसको रिकॉर्ड कर लेगी और फिर बाद में वो हमारी डिस्प्ले होगी कंप्यूटर स्क्रीन से और उससे हमें पता चल जाएगा कि जो मसल है वो नॉर्मल इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी शो कर रही है या फिर कुछ एबनॉर्मल है उसके अंदर। अब इसके अंदर जो एंटीरियर हॉर्न सेल से लेकर ये जो नर्व है मोटर नर्व, जितने भी मसल फाइबर्स को इनर्वेट कर रही है, तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक जो हमारा क्या कहलाता है, वन सिंगल मोटर यूनिट। तो जो सिंगल मोटर यूनिट होता है वो कहाँ से कहाँ तक होता है, ये जो हमारे एंटीरियर हॉर्न सेल्स है स्पाइनल कॉर्ड के अंदर, यहाँ से लेकर ये जो हमारी मोटर नर्व जितने भी मसल फाइबर्स को इनर्वेट कर रही है एक मसल के अंदर, तो ये पूरा हमारा एक सिंगल मोटर यूनिट कहलाता है। तो अब मैं आप लोगों को बताती हूँ कि कौन कौन से इलेक्ट्रोड्स हम EMG के अंदर यूज़ में लेते हैं और हमें कैसे उसे यूज़ में लेना है, कहाँ प्लेस करना है। तो इसके अंदर ये जो मैंने एग्जाम्पल से आप लोगों को बताने की कोशिश की, I hope कि आप लोगों को समझ में आए। तो इसके अंदर ये जो ब्लू के अंदर जो दिखा रही है ये एक्चुअल में मीडियन नर्व है। तो ये जो ब्लू के अंदर है वो मीडियन नर्व है और ये मीडियन नर्व आगे जाके अबडक्टर पोलाइसिस ब्रेविस को सप्लाई कर रही है और हमें जो अबडक्टर पोलाइसिस ब्रेविस की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को रिकॉर्ड करना है। तो ये जो मसल है वो है अबडक्टर पोलाइसिस ब्रेविस। तो अबडक्टर पोलाइसिस ब्रेविस की एक्टिविटी को, इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को रिकॉर्ड करने के लिए हम सबसे पहले एक स्टिमुलेटर यूज़ में लेते हैं। तो ये आप लोगों को जो दिख रहा है इसको हम हैंड हेल्ड स्टिमुलेटर बोलते हैं। तो ये जो हैंड हेल्ड स्टिमुलेटर है वो क्या करेगा, ये जो मीडियन नर्व है जो आगे जाके अबडक्टर पोलाइसिस ब्रेविस को सप्लाई कर रही है, तो उस मीडियन नर्व को हम स्टिमुलेट करेंगे, क्योंकि अगर जैसे ही ये मीडियन नर्व स्टिमुलेट हुई तो ये आगे जाके क्या करेगी, हमारे जो अबडक्टर पोलाइसिस ब्रेविस है उसको स्टिमुलेट करेगी और फिर बाद में उसका कॉन्ट्रैक्शन होगा और जैसे इस मसल को स्टिमुलेट करेगी तो उसकी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी हमें मिल जाएगी। तो इस वजह से हम एक स्टिमुलेटर यूज़ में लेते हैं। तो इस हैंड हेल्ड स्टिमुलेटर के अंदर एक कैथोड होता है और एक एनोड होता है और इस स्टिमुलेटर की मदद से हम ये जो मीडियन नर्व है उसको स्टिमुलेट कर देते हैं। तो इस केस के अंदर मैंने रिस्ट लेवल के ऊपर मीडियन नर्व को स्टिमुलेट किया है। तो हम जैसे ही मीडियन नर्व को स्टिमुलेट करेंगे तो आगे जाके मसल को सप्लाई कर रही है। अब इसके अलावा रिकॉर्डिंग इलेक्ट्रोड होती है। रिकॉर्डिंग इलेक्ट्रोड क्या करती है, जो भी ये जो मसल है जो भी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी शो करेगा तो उसको रिकॉर्ड कर लेगी। तो हमेशा याद रखना कि जिस भी मसल की हमें इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को रिकॉर्ड करना है तो उसकी जो मसल बैली होती है उसके ऊपर हम रिकॉर्डिंग इलेक्ट्रोड को रखेंगे, यानी कि सेंटर, उस मसल के सेंटर में जहाँ पे मसल बैली है वहाँ पे हम रिकॉर्डिंग इलेक्ट्रोड को रखेंगे। तो यहाँ पे हम इसके सेंटर के ऊपर रिकॉर्डिंग इलेक्ट्रोड को प्लेस कर देंगे। तो आप देख सकते हो कि मैंने जो रिकॉर्डिंग इलेक्ट्रोड को मसल बैली के ऊपर प्लेस कर दिया है।
अब इसके अलावा एक रेफरेंस इलेक्ट्रोड भी होती है। अब रेफरेंस इलेक्ट्रोड को हमें उस मसल के डिस्टल पार्ट के ऊपर जो टेंडन है उस मसल का वहाँ पे प्लेस करता है। तो जो मैं रेफरेंस इलेक्ट्रोड है उसको उसके टेंडन के ऊपर प्लेस कर दूंगी। तो इसके अंदर आप देख सकते हो कि मैंने रेफरेंस इलेक्ट्रोड को टेंडन के ऊपर प्लेस कर दिया है। तो रेफरेंस इलेक्ट्रोड का काम सिर्फ यही होता है, जिस नाम से इसका पता चल रहा है रेफरेंस, तो ये बेसिकली रेफरेंस के लिए होता है कि जो भी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी रिकॉर्डिंग इलेक्ट्रोड ने रिकॉर्ड की है तो उसको कंपेयर करने के लिए, इन दोनों की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को कंपेयर करने के लिए रेफरेंस इलेक्ट्रोड हम यूज़ में लेते हैं। और इसके अलावा एक तीसरी एक और इलेक्ट्रोड होती है, उसको बोलते हैं ग्राउंड इलेक्ट्रोड। तो जो ग्राउंड इलेक्ट्रोड होती है वो हम कोई भी जो भी नियरेस्ट बोनी प्रोमिनेंस है उसके ऊपर हम ग्राउंड इलेक्ट्रोड को प्लेस करते हैं। तो जो ग्राउंड इलेक्ट्रोड होती है उसका काम सिर्फ यही होता है कि कोई भी अगर एक्सटर्नल नॉइसेज आ रही है, जैसे कि कोई भी अगर किसी का सेल फोन बज रहा हो या फिर कोई भी लाइट्स की आवाज़ हो या फिर कोई भी एक्सटर्नल नॉइसेज होती है तो उसको वो कैंसल आउट करने के लिए अंदर हेल्प करता है। तो ग्राउंड इलेक्ट्रोड को हम कोई भी यहाँ पे जो भी नियरेस्ट बोनी प्रोमिनेंस होगा उसके ऊपर हम उसे प्लेस कर देंगे। तो हम जैसे ही ये जो स्टिमुलेटर है वो क्या करेगा, इस मीडियन नर्व को स्टिमुलेट करेगा। और मैंने अभी आप लोगों को इसकी फिजियोलॉजी बताई थी कि ये जो नर्व होता है वो कैसे आगे जाके जो मसल है उसको कॉन्ट्रैक्ट करवाएगा। तो फिर ये जैसे ही हम मीडियन नर्व को स्टिमुलेट करेंगे तो ये मसल को क्या करेगा, उसको भी डीपोलराइज करेगा और फिर उसके अंदर इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होगी। तो उस इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को ये जो रिकॉर्डिंग इलेक्ट्रोड है वो रिकॉर्ड कर लेता है और फिर बाद में वो जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है हम लोग कंप्यूटर स्क्रीन्स के ऊपर देखते हैं ताकि हमें पता चल जाता है कि वो नॉर्मल है या फिर एबनॉर्मल है। तो E M G रिकॉर्ड करने के लिए हमें एक स्टिमुलेटर की ज़रूरत होती है, एक रिकॉर्डिंग इलेक्ट्रोड की ज़रूरत होती है, एक रेफरेंस इलेक्ट्रोड की ज़रूरत होती है और एक ग्राउंड इलेक्ट्रोड की ज़रूरत होती है। अब ये जो हम इलेक्ट्रोड्स की बात कर रहे थे, अब ये बहुत सारी वैरायटी के अंदर अवेलेबल होती है। जैसे कि कुछ इलेक्ट्रोड्स होती है जो सरफेस इलेक्ट्रोड्स होती है, कुछ निडल इलेक्ट्रोड्स होती है या फिर कुछ इम्प्लांटेड इलेक्ट्रोड्स भी आती है। अब इसके अंदर भी जो सबसे ज़्यादा कॉमन होती है वो होती है सरफेस इलेक्ट्रोड्स और निडल इलेक्ट्रोड्स। जो सरफेस इलेक्ट्रोड्स होती है वो दो टाइप के अंदर अवेलेबल हो सकती है। एक तो वो सरफेस इलेक्ट्रोड्स जिनके ऊपर हमें पहले जेल लगाना पड़ता है और फिर प्लेस करना पड़ता है स्किन के ऊपर, तो वो जो इलेक्ट्रोड्स होती है वो सिल्वर से कोटेड होती है। और उसके अलावा कुछ ऐसी भी सरफेस इलेक्ट्रोड आती है जिनके ऊपर हमें जेल लगाने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, वो नॉर्मली अगर हम स्टिक करें तो अपने आप वो सेल्फ एडहेसिव होती है, तो स्किन के ऊपर अपने आप वो लग जाती है। और उसके अलावा जो निडल इलेक्ट्रोड्स भी आती है, तो निडल इलेक्ट्रोड्स हम बहुत ज़्यादा कॉमनली यूज़ में लेते हैं E M G के अंदर मसल की इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को रिकॉर्ड करने के लिए। तो जो निडल इलेक्ट्रोड्स होती है वो उसका फ़ायदा ये होता है कि क्योंकि वो उसकी जो टिप होती है वो बहुत छोटी होती है। जो निडल इलेक्ट्रोड होती है उसकी जो टिप होती है वो बहुत छोटी होती है, वो अराउंड वन से टू एम एम जितनी उस छोटी होती है टिप। तो उसकी वजह से क्या होता है, अगर हमें कोई भी स्पेसिफिक लोकलाइज्ड एरिया की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को रिकॉर्ड करना है, सिर्फ कुछ जो मसल फाइबर्स है उनकी एक्टिविटी को रिकॉर्ड करना है, तो वो भी हम रिकॉर्ड कर सकते हैं निडल इलेक्ट्रोड्स के थ्रू। लेकिन जो सरफेस इलेक्ट्रोड होते हैं, क्योंकि उनका एरिया ज़्यादा कवर करते हैं, तो इस वजह से कोई एक फाइन पर्टिकुलर एरिया का वो रिकॉर्ड नहीं कर सकते, वो ज़्यादा एरिया कवर करते हैं, वो ज़्यादा एरिया की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को रिकॉर्ड करते हैं। जो निडल इलेक्ट्रोड होती है वो भी काफ़ी सारी वैरायटी के अंदर आती है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज़ में लिया जाता है वो होती है कॉन्सेंट्रिक निडल इलेक्ट्रोड्स। तो इसके अंदर अब हमने ये तो देख लिया कैसे रिकॉर्डिंग इलेक्ट्रोड ने रिकॉर्ड की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को। अब जैसे ये रिकॉर्ड कर लेता है इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को, तो ये किसको सेंड करता है फिर? तो जैसे ये रिकॉर्ड करता है इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को, तो वो बहुत ज़्यादा स्मॉल होती है, वो मिली वोल्ट्स के अंदर होती है, तो उसको हम नहीं डिस्प्ले करवा सकते कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर। और ये जो रिकॉर्ड करती है इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी, उसके अंदर काफ़ी सारी नॉइसेस भी होती है, तो उनको भी अपन को कैंसल आउट करना होता है। तो इसके लिए अपन क्या करता है, जैसे इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी रिकॉर्ड करता है रिकॉर्डिंग इलेक्ट्रोड, तो उसको हम सेंड करते हैं एम्पलीफायर के पास। तो एम्पलीफायर क्या करता है, इस स्मॉल जो मिली वोल्ट्स के अंदर इसने रिकॉर्ड की है इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को, उसको एम्पलीफाई कर देता है और जो भी एक्सटर्नल नॉइसेस जो उसने रिकॉर्ड किए उन सबको रिजेक्ट कर देता है। तो उससे क्या होता है कि एक तरह से ये पूरा की पूरा प्रोसेस करता है, जो भी इसने रिकॉर्ड की है इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को, तो एम्पलीफायर क्या करता है, वो पूरा की पूरा प्रोसेस करता है उसकी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को, और फिर वो सेंड होती है हमारी कंप्यूटर स्क्रीन से, और फिर हम उस इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को नोट करते हैं। तो इसके अंदर हम कॉमनली डिफरेंशियल एम्पलीफायर यूज़ में लेते हैं। तो जो डिफरेंशियल एम्पलीफायर क्या होता है कि कोई भी अगर एक्सटर्नल नॉइसेस आ गई है, वो भी साथ में रिकॉर्ड हो गई है, तो उसको रिजेक्ट कर देता है। तो जो कॉमनली जो नॉइसेस होती है वो होती है एक तो क्रॉस टॉक और दूसरी आर्टिफैक्ट। जो क्रॉस टॉक होती है उसका मतलब होता है कि जैसे ये रिकॉर्डिंग इलेक्ट्रोड है, उसने एबडक्टर पोलाइसिस ब्रेविस के तो साथ में रिकॉर्ड की ही इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी, लेकिन जो आसपास की जो मसल्स थी उसकी भी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को उसने रिकॉर्ड कर लिया, तो वो होता है क्रॉस टॉक। तो उसको भी एलिमिनेट करने के लिए डिफरेंशियल एम्पलीफायर काम में आता है। उसके अलावा आर्टिफैक्ट भी एक तरह की एक्सटर्नल नॉइसेज होती है। आर्टिफैक्ट में ये होता है कि अगर कोई भी आसपास के एक्सटर्नल नॉइसेज जैसे कि सेल फोन में से आ रही है या फिर फैन में से आ रही है या फिर लाइट्स में से आ रही है, तो वो सारी जो एक्सटर्नल नॉइसेज को हम आर्टिफैक्ट बोलते हैं। तो डिफरेंशियल एम्पलीफायर उसको भी एलिमिनेट करने के लिए मदद करता है। तो अब ये जो डिफरेंशियल एम्पलीफायर है वो वर्क कैसे करता है? तो ये वर्क ऐसे करता है कि जैसे सपोज करो कोई भी सिग्नल आ रहे थे वो सेम थे और इन फेज थे, तो वो क्या करेगा, इन दोनों को रिजेक्ट कर देगा और जो सिग्नल आउट फेज था तो उसको एम्पलीफाई कर देगा। तो जिसका जितना ज़्यादा कॉमन मोड ऑफ रिजेक्शन होता है तो वो उतना ही अच्छा डिफरेंशियल एम्पलीफायर होता है।
जैसे अगर common mode of rejection one lakh is to one है, यानी कि जो भी वन लाख वाली मिली वोल्ट वाली जो सिग्नल होगा उसको वो रिजेक्ट कर देगा और जो वन मिली वोल्ट वाला जो सिग्नल है उसको वो एम्पलीफाई कर देगा। तो जिसका जिसका जितना ज़्यादा कॉमन मोड ऑफ रिजेक्शन होता है वो उतना ही ज़्यादा अच्छा डिफरेंशियल एम्पलीफायर होता है। तो ये जिसका भी अगर one lakh is to one है तो वो काफ़ी अच्छा डिफरेंशियल एम्पलीफायर होता है। अब हम देखते हैं कैसे कैलकुलेट किया जाता है गेन ऑफ एम्पलीफायर। तो गेन का मतलब ये होता है कि जैसे जो रिकॉर्डिंग इलेक्ट्रोड ने जो सिग्नल्स को रिकॉर्ड किया, जैसे सपोज करो उस टाइम उसका एम्पलीट्यूड इतना था और जैसे ही उसको एम्पलीफायर ने एम्पलीफाई किया तो फिर वो इतना हो गया। तो ये जो है ये कहलाता है गेन। तो इतना उसने इंक्रीज किया है तो ये हो गया गेन। तो इसको कैलकुलेट करने के लिए सिंपल है, ये जो आउटपुट है और ये जो इनपुट है, अगर मैं इसको इससे डिवाइड कर दूंगी तो मेरे पास मेरे पास ये आ जाएगा। तो जैसे सपोज करो कि आउटपुट था, जब रिकॉर्डिंग इलेक्ट्रोड ने रिकॉर्ड किया उस टाइम पे तो वो उतना कम था ज़ीरो पॉइंट वन मिली वोल्ट, लेकिन जब फिर उसने एम्पलीफायर ने उसको एम्पलीफाई कर दिया तो वो हो गया हंड्रेड मिली वोल्ट। तो इसका जो गेन होगा वो होगा थाउजेंड मिली वोल्ट। तो ये जो है गेन है एम्पलीफायर का। अब जो डिफरेंशियल एम्पलीफायर के अलावा कुछ फिल्टर्स भी होते हैं, तो वो भी अगर कोई भी टाइप की अनवांटेड जो नॉइसेज होती है तो उसको रिमूव करते हैं, ताकि जो सिर्फ जो डिज़ायर्ड जो सिग्नल्स है वो ही आगे जाके डिस्प्ले हो सके कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। तो इस ये बहुत सारे अलग अलग टाइप के फिल्टर्स है। जैसे कि सबसे पहला है नॉच फिल्टर। तो नॉच फिल्टर क्या करता है, जो भी डी सी वाले जो सिग्नल्स होते हैं, डायरेक्ट करंट डी सी के जो सिग्नल्स होते हैं या फिर सिक्सटी हर्ट्ज़ की जो फ्रीक्वेंसी वाले ए सी होते हैं, तो उन सारे सिग्नल्स को वो रिमूव कर देता है। नेक्स्ट है हाई पास फिल्टर। जो हाई पास फिल्टर जो होता है, जो भी लो फ्रीक्वेंसी वाले सिग्नल्स होता है उनको रिमूव कर देता है। नेक्स्ट है low pass filter. Low pass filter क्या करता है, जो हाई फ्रीक्वेंसी वाले जो सिग्नल्स होते हैं तो उसको रिमूव कर देता है। लास्ट है बैंड पास फिल्टर। जो बैंड पा, पास फिल्टर जो होता है वो सिर्फ अलाउ करता है कुछ स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी को वो अलाउ करता है, बाकी सबको रिजेक्ट कर देता है। और ये अपन सेट कर सकते हैं। जैसे सपोज करो कि हमने सेट कर दिया फिफ्टी हर्ट्ज से लेके थ्री हंड्रेड हर्ट्ज, तो जो वो क्या करेगा फिर बैंड पास फिल्टर सिर्फ जो फिफ्टी हर्ट्ज से जो थ्री हंड्रेड हर्ट्ज के बीच की जो फ्रीक्वेंसी है उसको अलाउ करेगा, फिर बाकी सबको रिजेक्ट कर देगा। तो ये सारे फिल्टर्स भी हम यूज़ में ले सकते हैं अगर हमें कोई भी नॉइसेज या अनवांटेड सिग्नल्स को हमें रिजेक्ट करवाना है। अब हमने क्या क्या किया कि रिकॉर्डिंग इलेक्ट्रोड से हमने सारे सिग्नल इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को रिकॉर्ड कर लिया, एम्पलीफायर की मदद से उस स्मॉल इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को हमने एम्पलीफाई कर दिया और जो भी अनवांटेड सिग्नल्स थे उनको हमने कैंसिल कर दिया। तो अब जो भी डिज़ायर्ड सिग्नल है अब हमें उसको डिस्प्ले करवाने के लिए बहुत सारे अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स आते हैं। जैसे कि अब ये लास्ट स्टेज है तो इसके अंदर बहुत सारे अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स आते हैं, जैसे कि वो है एनालॉग ऑसिलोस्कोप डिस्प्ले। तो उसके अंदर क्या होता है, एक कैथोड रे ट्यूब होती है जिसकी मदद से हमें जो भी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है वो हमें दिखती है। बट वो आजकल इतना ज़्यादा यूज़ में नहीं लिया जाता क्योंकि उसके जो वेव, उसकी वजह से जो वेव फॉर्म्स होते हैं वो उतना एक्यूरेट नहीं दिखती। उसकी जगह हम जो कंप्यूटर बेस्ड वाले होते हैं वो ज़्यादा यूज़ में लेते हैं। तो जो कंप्यूटर बेस्ड वाले जो डिजिटल डिस्प्ले होते हैं तो उसके अंदर हमें ज़्यादा अच्छे से एक्यूरेट जो वेव फॉर्म्स है इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी की वो दिखती है। तो उससे हम ज़्यादा अच्छे से पता लगा पाते हैं कि कौन सी नॉर्मल है और कौन सी एबनॉर्मल, तो वो ज़्यादा कॉमनली यूज़ में ली जाती है। तो I hope आप लोगों को E M G समझ में आ गया होगा और N C V मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपलोड करूंगी। Please like, share and subscribe to my YouTube channel और मेरे जो भी वीडियोस है अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि उनको भी पता लग सके।